हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे HDFCBANK Share के बारे में। आज के दिन की बात अगर करें तो आज भी HDFC share में गिरावट हमें देखने को मिली। ओवरऑल आप अगर जितने भी शेयर को देखेंगे सारे के सारे शेयर में आपको गिरावट देखने को ही मिली है। HDFCBANK ने भी आज अपना जो सपोर्ट लेवल है उसको ब्रेक करते हुए नीचे की तरफ गिरा हुआ है। सपोर्ट लेवल की बात करें तो कल के दिन में ही मैंने बताया था कि लगभग 1466 से लेके 1470 के आसपास एक सपोर्ट लेवल है। कल के दिन में ये इसी सपोर्ट लेवल के ऊपर में था। एक सपोर्ट लेवल यहाँ भी था जो कि 1486 के आसपास का एक सपोर्ट लेवल था, ठीक है। और इसी सपोर्ट लेवल के नीचे एक और सपोर्ट लेवल जो पिछले कुछ महीनों में देखें तो रेसिस्टेंट की तरह काम कर रहा था। यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो तीन बार इसी रेसिस्टेंस से होते हुए नीचे की तरफ गिरा है और इस रेसिस्टेंट को जब ब्रेकआउट किया है तो ऊपर की तरफ हमें रैली देखने को मिली है। उसके बाद में इस रेसिस्ट, रेसिस्टेंट जो सपोर्ट बना है, सपोर्ट लेवल के ऊपर में ही HDFCBANK का शेयर टिका हुआ था और आज इन दोनों ही सपोर्ट को तोड़ते हुए नीचे की तरफ गया है। अब दूसरा जो सपोर्ट, जो नजदीकी सपोर्ट हम कह सकते हैं वो है 1422 के आसपास। और यहाँ परसेंटेज में अगर हम बात करें तो यहाँ तक आता है तो कम से कम डेढ़ से दो परसेंट का गिरावट हमें देखने को मिल सकता है। दोस्तों कल के दिन में भी अगर इसी तरह का गिरावट हमें देखने को मिलता है तो ये सपोर्ट लेवल से हम उम्मीद कर सकते हैं कि बाउंस बैक होके ऊपर की तरफ हमें मूवमेंट देखने को मिले। और अगर इस सपोर्ट लेवल को भी अगर ब्रेक करता है तो उसके बाद में जो नजदीकी सपोर्ट देखने को मिलेगा वो है 1399-98 के आसपास। और इसके नीचे इसको भी अगर इससे भी और अगर नीचे जाता है तो लास्ट टाइम जो लो बनाया था वो लगभग 1363 से 1376 के आसपास का, जो कि यहाँ तक जाना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, थोड़ा बहुत करेक्शन हो सकता है। तो ये जो सपोर्ट लेवल है जो कि 1419 से 20 के आसपास का जो सपोर्ट लेवल है, यहाँ तक अगर गिरता है तो गिर सकता है। यहाँ से हमें फिर अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल सकता है। या फिर कल के दिन अगर थोड़ा पॉजिटिव अगर हमें देखने को मिले तो हो सकता है कि मार्केट कल यहीं से ही ऊपर की तरफ हमें रिवर्स करता हुआ देखने को मिले। यहाँ पर एक ट्रेड लाइन भी आ रहा है जिसे आज के दिन इस शेयर ने ब्रेकआउट दिया है। तो आज के दिन इस ट्रेड लाइन और इस सपोर्ट का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। अब देखना ये रहेगा कि मार्केट कल के दिन और भी नीचे गिरता है या फिर यहाँ से ऊपर की तरफ हमें मूवमेंट देखने को मिले। तो दोस्तों ये था HDFCBANK को लेके मेरा टेक्निकल एनालिसिस। इस हफ्ते की बात करें तो मार्केट में सभी की सभी शेयर जो है डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। तो उसी तरह से HDFCBANK भी अभी नीचे की तरफ ही मूव कर रहा है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। डेफिनेटली ये आने वाले टाइम में हमें इसमें करेक्शन या ऊपर के साइड का मूवमेंट देखने को मिले, मगर वही बात है कहां तक ये गिरेगा ये कहना मुश्किल है। सपोर्ट और रेसिस्टेंट के हिसाब से हम एनालाइज कर सकते हैं। किसी भी शेयर को बाय या सेल करने की हमारी कोई भी सलाह नहीं है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है। आप किसी भी शेयर को बाय या सेल करना चाहते हैं तो अपना टेक्निकल एनालिसिस या फिर अपने हिसाब से सोच समझ के किसी भी शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर बाय या सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था HDFCBANK को लेकर मेरा एनालिसिस। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।